तेकनिकली अगर मैं सही बात करूं तो नैट्रक में 4G के PFO को ही RFIC कहाते है और जो WTR होता है जिसका फुलिफ़म होता है wireless trans receiver उसको हम basically कहते है trans receiver तो basically trans receiver उसको कहा जाता है transmit करने के लिए वो सिफ transmit receiving, transmit, receiving करने का काम करते हैं समझूं दोस्तों यहां पर यह जो APT modulator है यह आईसी यहां पर आप देखेंगे यह 12 बोल का आईसी है और बारा बोल को इस तरह से डिजाइन किया है मैंने और यहां पर आप इसको नंबर वाइस गिनना है और जो पहला पिन है और वो जो दो दो यह दो कैपिसेटर एक यह और एक यह जिनको निकालने के वज़े के बाद फिर आप देखेंगे कि आपका फोन ओन हो जाता होगा बड़ वह फॉल्ट फिर से आता हो वाले दुनों में जो 5G सेट आ रहे है उसमें आपको यह पूरी पावल लगी मिलेगी चार-पाँच पावर में से और एक पावर सिफ वह से अपिटी की होगी तरह बिल्कूल जैसी होगी यहां पर ऐसा नहीं छोटा सा इसी बड़ा सा इसी लगाएंगे पावर ऐसा तो आपको आने वाले सटकितों में बने रहना बहुत ज़ोरी है नए हैंसेटों में अगर आपको इस फील् जिद है मेरा फिटूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुरूर So हमारी यूटूब फैमिली कैसे आप सभी लोग दोस्तो एक और सलूशन मैं आपके लिए लेका हूँ अलागी है मैंने इस पहले भी वीडियो बने भी आप कहींगे सर यह औरेडी वीडियो बने हैं पर दोस्तो क्यों ना एक बार मेरी लेंग्वेज में या मेरे समझाने के तरीके से आप इसको समझे हो सकता है क्योंकि इस तरीके का वीडियो यूटूब में पहली बार है पहले ठीओरी फिर उसमें लॉजिक उसाइगे दोस्तों M3 या Redmi Note 9 या कुछ इस तरह के जो फोन आ रहे हैं जिसमें एक फॉल्ट आ रहा है या जिस जो भी साइट में साउमी के हो अगर यह फोन में फॉल्ट आ रहा है कि भाई वो फोन डेड हो जा रहा है और उसके APT करें हीट नहीं भी दे रहें तो आप उस पर यहां पर नोटिस कीजिएगा आप लिए नहीं भी दे रहें तो आप उस पर यह दो कैपिसेटर कौन से देखो अधर एक यह कैपिसेटर मैं बदलता हूँ है most करो प्रपी हैं कि यह यह चाइप सब्सक्राइब और मेरा यह चाहए लगोच सब्सक्राइबssen एफ कर देते हैं उसको हम में तोड जाता है और अरण दिखते ओगे तो आपका काम भासा देखते कके और इसको वा निकालकर remove किया, revolve किया, change किया, हो गया, कुछ लोगा ने 632 के 9 वर्जन को 6 वर्जन में बदल दिया, हो गया, तो हर कोई अपने-पने solution निकालके YouTube पर डाल रहा है, हर कोई अपने-पने solution निकालके phone को बना रहा है, पर वो permanent solution नहीं है, phone उससे भी dead हो जा रहे हैं, और आगे जाकर मतलब, कि phone dead नहीं हो, एक permanent solution क्या है, आई इस वीडियो में बाते करते हैं, दोस्तों, अब तो उसके लिए, आपको नहीं, आपको यह आई-सी नहीं मिलेगी, क्यों नहीं मिलेगी, उसका रीजन classes में, बड़ आपको मैं सबताओ, कॉलकम में अगर यह इसी लगी है, तो आप देखेगा कि कुछ आने वाले सेटों में, आने वाले दुनों में, जो 5G सेट आ रहे हैं, उसमें आपको यह पूरी पावल लगी मिलेगी, चार पाच पावर में से, और एक पावर सिप बहुत सिप APT की होगी, ठीक है, और वो बिल्कुल पावर जैसी होगी, जहा किया होगा, तो 5G तो उनको समझ में, समझ से बाहर हो जाएगा, क्योंकि लॉजिक सर्कृट आजाएंगे उसके अंदर, तो यह सारी चीज आपको समझना बहुत ज़्यादा, जोड़ी है, अब मैं बात करूंगा दोस्तों, कि अब यह APT मोडिलेटर क्या होता है, उसके व पर आप इसको number wise गरना है, और जो पहला पिन है और वो यह दो कैपिसिटर है एक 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 और और एक जिनको निकालने के वज़े के बाद आप देखेंगे कि आपका फोन ओन हो जाता होगा, बैद वो फॉल्ट बिल से आता होगा तो मैं आपको बता रहूं, जो पहला ला लगा हुआ है dc to dc और यह capacitor से तुरू इस को input के रूप में मिल रही है और जिस पर इसी एक switching हो रही है वी बैट की जो यहां पर बारा नंबर के बॉल से हो रही है और जिसके साथ एक और capacitor लगा हुआ है अब नोट कर सकते है वह भी जुड़ा हुआ है और इसी बीपी एच और इसी switching के साथ में जो ग्राउंड है उसको सेंस करने के लिए तो यहां पर switching पर हम बात करें मिपी जिसको हम या तो नाम दें दूसरा मिपी की सप्लाई है जिसको हम आरेफ मिपी कहते है और अगर हम बात करेंगे यहां पर इसी आइसी को एक substitute में जो एक voltage मिलते हैं मेन इंपुट के बाद वो मिलते हैं VDD 1.8 और यह voltage भी बहुत होते हैं क्योंकि यह voltage VREG L9 से मिलते हैं और इन सैटों में L9 जो आपका जो voltage है यह maximum सारी जगे पर जा रहा है इतरह से आप यह समझो कि यह MMC का VCCQ यह भी ह है और आप अगर knowledge रखते हैं तो आपको पता होगा कि VCCQ is very important अगर यह line दिक्कत करेगी तो आपका phone पूरा बंद हो जाएगा क्योंकि आटो पोड बना देगा और यही reason है कि आटो पोड बना रहा है हमारा सैट अब notice करो कि यहां पर यहां पर जो हमारा यह वाला पिन है य यह हमारा output जा रहा है यहां से output निकल रहा है और यह अपर जाके आपको मिल रहा है और यह 3 पिन इसके ground है और मरूर कि स्वीचिंग हो रही है जैसी सुचिंग होती है यह यहां on होती है व्यवाटिया जो आपकी यहां पर जाकर VPA बनता है VPA मतलाAir sneakyuna वोल्टには पावर एंप्लिफायard कि से कहता है नेत्रक का पावड एंप्लिफाय्र जो आपकी नेत्रक रफ कावरें अब दोंं सीनके नाम नाम यह तो आप यह मन को अपना बोलने left ट्रांसमेट करने के लिए बद्रीन के लिए उसको कहा जाता रहा है देत при ट्रांस्मिट करने का ड सेविए यह इस फोजी जरी जहें होगी तो फोजी है नहीं नहीं बनेंगे और नो से ऑसकती है और जिसमें आपका रेडियो बी आफो सकता है गार मुबाइलके बात करेंगे मुझे कमेंट करके बताइए रेडियो और फवे कि इसको वीडियो चाहिए मैं जरूरू बनाऊगा मैं आपको समझाता हूँ कि आपको क्या देना है मैं अब आपको यहां पर खरेंदो क्या मिलने वाला है अगर आप इहां पर यह ग्यरीश्टर करेंगे आपको इसको चेक करने जुरूरत के अपने इतना सब कुछ नहीं के ज़रूरत calculator अब आपको क्या करना है कि यहां पहे सट करना है 3.8 कि यहां पर आपको रखना है 4.7 कि यहां पर भी आपको रखना है 4.7 Ti आप देखें कि यहां पर आपको जोग doit मिलने वाला है वह 1.9 वोल्टे अपको मिलने बाला है आप नोटिस किजिएगा आपको जो वोल्टेज मिलेगा 1.9 मिलेगा और अगर यह मैपसिमम गया चार वोल्टेज तक तो यह तो वोल्टेज तक हो जाएगा और अगर 3.7 की बात करूँगा तो नोटिस किजिएगा और अगर 3.7 की बात करूंगा, यह देखे, तो अगर मैं 3.7 वोल्टेज दूँ, मनला बेक्तर से बीबैट का वोल्टेज, तो यहाँ पर 1.8 वोल्टेज आपको मिल जाएगा, तो आपको जो रिजिस्टर यूज करना है, वो 4.7 का यूज करना है, और आपको यहाँ पर 1.8 दोस्तों मिल जाएगा, तो आपको क्या करना है, अगर मैं आपको यहाँ बता हूँ, मैं इसको फिर से और अच्छे तरीके से बता देता हूँ दोस्तों, धान दीजेगा, कि आप क्या कीजेगा, दो रिजिस्टर लीजेगा, इस तरीके से, इसका एक शेरा ग्राउंड करक इसके एक शेरे को बीबैट से भी जंपर मार सकते हैं, क्योंकि यह बीबैट आप नोटेस करो, यहाँ पर आ रहा है, आप यहाँ से मार दीजेगा, तो यहाँ पर आपको 1.8 वोल्टेज बन जाएगा, तो आप इस तरीके से इस से को वाइपास कर सकते हैं, और यह पर्मेन करनेगा, और हमारे इस IC के वज़ए से या जो हमारी इस IC की होने वाली स्विचिंग की वज़ए से, जिसकी वज़ए से हमारा यह ड्रॉप हो रहा है, या फे बार बार यह सेक्शन हमारे मुबाइल को डेट कर रहा है, तो यह डेट नहीं करेगा, तो आईए, मैं आपको अ आप देखें, यह bitmap है, और अगर मैं इस bitmap में अभी आपको explain करूं, तो आईए, इस bitmap में आपको explain करता हूं, देखेगा, तो हमें क्या करना है, हमें किसी का भी एक सिरह, जैसे अब हम बात करें यहां पर, यह हमारा nose cut point है, यह वाला जो पैड है, अगर मैं पहले इसको, म मनला भी हमारा B-Bat हो गया, तो आपको क्या करना है, दोस्तों, आप धान दीजेगा, आपको एक register लेना है, और एक register का एक सिरह, यहां से connect, टच करके, और उस register का उसके साथ, एक register यहां से touch करके, उसको यहां से joint कर देना है, मनला दो register आपको रखना है, इसी capacitor के पास रख और यह वाला कोईल आप हटा देना, और इस कोईल पर आप एक यूवी गुलू रख देना, आप मानके चलो, यहां पर आपने यूवी गुलू रख दिया, अब उसके बाद आप एक कोईल लगाएगा, फिर से वही कोईल बापस रखके, इसके बीच वाला सेरे को आपको इ मैं बाता रहा हूं तो यहां पर अगर मैं इसको फिर से बताऊं दोस्तों तो यह क्यापेस्टार आप देख रहे हो इस niesamow में को वे सिरन ग्राउंड है और आपने यह दो क्यापस्रिटर निकाल affects एक 방ारा दो कि किदनिक भाइख की 4.7 उसके बाद से जाएं पिदनिक क्यान केंस करना और उसके बाद उसको कहीं भी जोड बाद के ग्रांड आर इस से बीच में से इसको डग देना पहले तो धनकाकर इस को से नहीं को, जो नगाना आप डारीट बीजोड सोड़के हो, वैसे कोई दिक्कत-डिकत नहीं पर काई-के मादःम से दो और उसके बाद यह परमेंट संशलूसन मुझे बताया का जरूर और मैंने आपको सम्झाने की कोशिस पूरी की है और आपको एक बार अपने एक आपको पूरा संजाया तो कैसा लगा यह पिट उल्जेट मोड़ेटर का सरकेट यह भी बताय का जोड़ोर और आप क्या शरकेट को जानना चाह थेंक्यू वरी मच्च कि अुट सूइड़ कि अुट सेगस भीड़ कुट सेग्यूब को कि अुट सेगसे विए्योब कि अुट सेगसे बादाओ को